नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील शर्मा आपका raksham tech में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे best DVR for domestic customer. एक डोमेस्टिक कस्टमर को cctv dvr परचेज करने से पहले किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, इन सब के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। फ्रेंड्स, सबसे पहली जो चीज़ है, सबसे इम्पोर्टेंट है जो, वो ये है कि आपको dvr परचेज करने से पहले ये बात कंफर्म करनी चाहिए कि क्या वो dvr all in one DVR है या नहीं। ऑल इन वन dvr का मतलब यहाँ से ये है फ्रेंड्स कि वो dvr जो है हर तरह के cctv technology based cctv camera को सपोर्ट करेगा कि नहीं करेगा। All in one DVR purchase करने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये होगा आपको कि आप उस dvr पर किसी भी cctv camera कंपनी का cctv camera use कर सकते हैं, डेफिनेटली वो रन करेगा। ऑल इन वन dvr को ही एक्सवीआर कहा जाता है। फ्रेंड्स, किसी भी डोमेस्टिक क्लाइंट को dvr परचेज करने से पहले एक और बात का ध्यान रखना होता है, और वो ये है कि उसे ये कंफर्म करना चाहिए कि क्या वो dvr H dot two sixty five based है। H dot two sixty five के अंदर एच डॉट टू सिक्सटी फोर के मुकाबले ज़्यादा दिनों तक रिकॉर्डिंग होती है। फ्रेंड्स, सबसे अच्छी बात ये है कि all in one D V R plus H dot two sixty five D V R जो कि मैंने आपको सजेस्ट किया है परचेज़ करने के लिए, अगर इस तरह का कोई भी dvr आप परचेज़ करते हैं और एक नॉर्मल dvr के प्राइस के अंदर बहुत ही कम डिफरेंस होता है। जैसा कि फ्रेंड्स मैंने आपको बताया है, जो स्पेसिफिकेशन मैंने आपको यहाँ पर दी है, अगर आप उसके अकॉर्डिंग cctv dvr परचेज़ करते हैं तो डेफिनेटली वो आपके लिए बेनिफिशियल होगा। फ्रेंड्स, इस वीडियो से रिलेटेड या फिर cctv camera से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन अगर आपके पास है तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। We will definitely reply to you as soon as possible. Friends, हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना और हमारे चैनल raksham tech को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फ्रेंड्स, हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.